दोस्तों, उत्तर प्रदेश के hathras case में कई सारी ऐसी बातें उभर कर आई हैं जो हैरान कर देने वाली हैं। एक 20 वर्षीय युवती जो कि दलित जाति की है, जिसका नाम Manisha Valmiki है, उसे चार उच्च जाति के लड़के वो सामूहिक रूप से बलात्कार करते हैं, उसकी ज़बान काट दी जाती है, उसकी रीढ़ की हड्डी तोड़ दी जाती है, उसे तो पूरी तरह से मार देने की कोशिश उन्होंने की ही थी, लेकिन अंततः वो लड़की जो है चौदह दिन बाद उनतीस सितंबर को मर जाती है। पहले तो मीडिया जो है इसमें कोई दिलचस्पी नहीं लेता है, वो बॉलीवुड में खोया हुआ रहता है। सुशांत सिंह राजपूत केस में नई नई चीज़ें उसे नए नए एंगल्स देकर जो है बॉलीवुड को बदनाम करने की पूरी कोशिश कोशिश दिखाई देती है। इधर कई ऐसी घटनाएं उभर कर आई हैं जो हमें दिखा रही हैं किस तरह से जो है चीज़ें विकृत हो गई हैं। समाज का जो एक क्रूर चेहरा उभर कर सामने आता है और विशेषकर जो है उच्च वर्ग जो माने जाते हैं उच्च जाति के, उसकी जो मानसिकता है, जातिवादी मानसिकता, वो कितनी भयंकर रूप से उनमें अभी भी विद्यमान है, उपस्थित है, ये हमें देखने को मिलता है। क्या है वो चीज़ें? तो उत्तर प्रदेश के की सरकार साफ-साफ दिखाई दे रही है कि वो आरोपियों को बचा रही है, आरोपियों को बचाने का काम वो कर रही है। उनका ये कहना है, Manisha की जांच करवाई गई, मेडिकल जांच, फॉरेंसिक जांच, और उस जांच में उनको जो है कोई स्पर्म का चिन्ह नहीं मिला। तो भैया जांच जब आठ दिन बाद करवाएंगे आप तो कहाँ से मिलेगा स्पर्म? बलात्कार पीड़िता की जांच जो है 48 घंटे के भीतर होती है। 48 घंटे के भीतर अगर उसकी जांच हो तो ये पाया जाता है, अन्यथा मुश्किल है मिलना। तो कहा जा रहा है कि उसके साथ बलात्कार नहीं हुआ है, कुछ और बात है, हत्या तो हुई है किंतु कुछ और कारण है। तो सीधे-सीधे जो है इस मामले को दूसरा ही रूप देने की कोशिश की जा रही है। और इस संदर्भ में हम देख रहे हैं कि सरकार जो है UP की, आदित्यनाथ योगी की सरकार किस तरह से उस आरोपियों को बचाने में लगी हुई है, इसका स्पष्ट प्रमाण दिखाई दे रहा है यही। पहले तो जो है उसको लापरवाही की जाती है, उसे मामूली अस्पताल में रखा जाता है, फिर उसको जो है फिर अलीगढ़ मुस्लिम ये यूनिवर्सिटी का मेडिकल जो अस्पताल है उसमें उसको भेजा जाता है और अंत में उसे दिल्ली भेजा जाता है। जब देख लिया जाता है कि हालत जो है अब बचने वाली नहीं है, तो इस स्थिति में इसके अलावा रातों रात जो है जब उसकी मृत्यु हो जाती है तो रातों रात उसके माता-पिता के बगैर लाश को जला देती है पुलिस।
ये बिल्कुल भी अमानवीय काम है। उसके माता पिता का कोई कंसेंट लिया ही नहीं जाता है। उसकी माता तो गाड़ी के सामने लेट कर रोकने की कोशिश करती है अपनी बेटी के शव को ले जाने से, और उसके जब दबाव डाला जाता है उन पर ले जाने के लिए उनको वहाँ जहाँ जलाएगी पुलिस चुपके से, तो वे लोग आपस अपने आप को बंद कर लेते हैं कमरे में। तो ये साफ है कि उनकी मर्जी के बगैर उसकी लाश जलाई गई है, और वो भी रात के अंधेरे में। परिवार वालों का दावा है कि हिंदू रीति के अनुसार जो है सूर्यास्त के बाद अंतिम संस्कार नहीं होता है, हम लोग नहीं करते हैं, जानबूझकर जो है सरकार ने लाश जला दी ताकि दोबारा जांच ना हो सके ठीक से और वो प्रमाण जो है सारे ख़त्म हो जाएं। नहीं तो क्या कारण है पुलिस जो है चुपके से लाश को जलाएगी, और तो कोई कारण नहीं बचता। इतना ही नहीं, और भी कई सारे इसके मोड़ हैं जो ये बताते हैं साफ साफ तौर पर कि इसमें जो है Uttar Pradesh की सरकार आरोपियों को बचा रही है। जो डीएम है Hathras Case डीएम, वो Manisha के परिवार वालों को सीधे सीधे, जिसको हम सॉफ्ट थ्रेट कहते हैं, धमकी देते हुए पाए जाते हैं। उनका वीडियो वायरल हुआ है। वो कह रहे हैं कि ये जो मीडिया वाले हैं कुछ तो चले गए हैं आधे, और आधे जो है कुछ समय बाद चले जाएंगे, बाद में आपको हमको यहीं रहना है। तो आप सोच लीजिए बयान बदलना है कि नहीं, कौन से बयान के बदलने की बात की जा रही है। तो यही बयान कि उसका बलात्कार हुआ है। जो लड़की चीख चीख तक अंत में कहती रही कि उसका बलात्कार हुआ है, अब उसे ये कहा जा रहा है कि बलात्कार नहीं हुआ है। इस तरह से हत्या की जाना, इस तरह से हत्या करने का कारण और क्या हो सकता है। इसके अलावा जो हैं ADG साहब, वो कहते हैं फॉरेंसिक रिपोर्ट में जो है ये साबित नहीं होता है कि उसके साथ बलात्कार हुआ है। तो वही बात जो मैंने कही, आठ दिन बाद अगर जांच करवाएंगे तो कहाँ से पता चलेगा बलात्कार हुआ है कि नहीं। तो ये पूरा जो घटनाक्रम है, ये घटनाक्रम बता रहा है कि किस तरह से सरकार आरोपियों को बचाने में लगी है। और इसके पीछे का मूल कारण यही है कि लड़की चूंकि वाल्मीकि समुदाय से थी, वो जो है दलित समुदाय से थी और लड़के उच्च जाति के हैं, तो उच्च जाति को बचाने की कोशिश है, वरना लड़कों का कोई ऐसा रसूख नहीं है, कोई दमखम वाले प्रभाव रखने वाले ऐसे लोग नहीं हैं वो कि उसको वो जो है सरकार को अप्रोच करेगी या फिर जो है वो उस अपने बचाव में बहुत कुछ कर पाएगी। और इसका एक प्रमाण दूसरा ये भी मिल रहा है अभी कि वहाँ Hathras के बारह गांव के सरपंचों ने मुखियाओं ने, प्रभावी जो लोग हैं उच्च जाति के, उन लोगों ने आपस में गुप्त मीटिंग की और किसी तरह से ये गुप्त मीटिंग लीक हो गई। उस गुप्त मीटिंग में ये निर्णय लिया गया कि वे आरोपियों का साथ देंगे, उनको बचाएंगे और गांव में किसी को घुसने नहीं देंगे। ये नया नया आया है, ये वायरल हो रहा है ये खबर। तो इससे हमें स्पष्ट दिखाई देता है कि ये जो सरकार है, यूपी की आदित्यनाथ की सरकार हो या फिर पूरी भाजपा की सरकार हो, इनकी मानसिकता घोर जातिवादी है। उच्च जाति का वर्चस्व जो है ये कायम रखना चाहते हैं और निम्न जातियों को दबाकर कुचल कर वो रखना चाहते हैं। उनके साथ घोर अन्याय होता है। नहीं तो जहाँ जहाँ जो है ये भाजपा की सरकारें हैं, वहाँ वहाँ जो है स्त्रियों के साथ, दलितों के साथ, जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके साथ अत्याचार बढ़ बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। आखिर ऐसा क्या कारण है? ये मुगालते में नहीं रहना है हमें। आप मुगालते में मत रहिएगा, आप किसी भ्रम में, कंफ्यूजन में मत रहिएगा कि आप हिंदू हैं इसलिए सुरक्षित हैं। जी नहीं, बिल्कुल नहीं। आप हिंदू हैं इसलिए सुरक्षित नहीं हैं आप, क्योंकि हिंदुओं में ये जो दलित जाति के लोग हैं, दलित जातियों को ये भाजपाई लोग हिंदू मानते ही नहीं हैं। और उनकी मानसिकता रखने वाले जो घोर जातिवादी लोग हैं वे भी उसको मानते नहीं हैं हिंदू। उनको हिंदू तब लगता है जब उस कि, कि, किसी दलित के ऊपर जो है मुस्लिम संप्रदाय के द्वारा कोई किया गया, किसी संप्रदाय के किसी व्यक्ति के द्वारा किया गया हो कोई अपराध, तब उनको लगता है कि हाँ ये हिंदू है। लेकिन जो है उच्च जाति के लोग जब दलित का शोषण करते हैं, उनके ऊपर अत्याचार करते हैं, तो उनको वहाँ जो है हिंदू धर्म नहीं दिखता है, वहाँ वो जाति दिखाई देती है उनको। तो ये मुगालते में रहने की ज़रूरत नहीं है कि आप हिंदू हैं इसलिए सुरक्षित हैं, बिल्कुल नहीं। और कहा जाए तो वास्तव में ये है कि ये जो पूरा षड्यंत्र है चल रहा है, ये पूरा षड्यंत्र एक विशेष एक विशेष दल को, एक विशेष समुदाय को, संगठन को इस तरह से प्रभावी कर देने के लिए है कि वो जो है इस पूरे देश पर कब्जा जमा सके। और एक के बाद एक चीज़ें जो हो रही हैं, चाहे राम मंदिर का मामला हो या फिर बाबरी मस्जिद विध्वंस का जो निर्णय आया है, इस तरह से सारी चीज़ें देख रहे हैं हम। सारे जो हमारे अधिकार थे उन सबको सीमित करने की कोशिश की जा रही है। यहाँ तक कि जो जिनके पास जाकर हम अपने अधिकारों का दावा कर सके, उन सारी संस्थाओं को कमज़ोर किया जा रहा है।
आप अपने अधिकारों को लेकर कहाँ जाएंगे, किसके पास जाएंगे? जिसके पास जाएंगे वो पहले से ही जो है अपना एक मन बना चुका है, उसके ऊपर ऑलरेडी एक दबाव है। तो इन हालातों में मुझे देखकर ऐसा लगता है कि अब उत्तर प्रदेश में कानून का राज नहीं रह गया है। वहाँ जो है घोर जातिवादी मानसिकता हावी है। अपराधी जो है उनको एक तरह से शरण मिली हुई है। अपराधियों को शरण देता है उत्तर प्रदेश की सरकार, शरण दे रही है, उनको बचा रही है, केवल इसलिए क्योंकि वे उच्च जाति के हैं। तो ये भयंकर अवस्था है। आज हम सब लोगों को इसके विरोध में खड़ा होना है, अन्यथा मैं एकदम बिल्कुल कह सकता हूँ गारंटी से कि कुछ वर्षों में अगर ये स्थिति इसी तरह से चलती रहे तो आप जो है पूरी तरह से गुलाम बना लिए जाएंगे, आपके अधिकार पूरी तरह से छीन लिए जाएंगे। अगर आज हम नहीं संभले तो ये हमें पूरी तरह से बर्बाद कर देंगे, हमारे देश को ख़त्म कर देंगे। ये हमारे देश की जो पहचान थी, जिस पर गर्व करते हैं आज, आज उस तरह से वो पहचान ख़त्म होने के कगार पर है। इसलिए आज के वीडियो में इतना ही, हमें लड़ना होगा। धन्यवाद।